अस्सालाम अलेकूम आप देख रहे हैं हम्हें आपका दस ममाश वाखली चादरगाट पीएस लिमिट में एक खातून जो जईफ खातून हैं उनको उनके दामाद और उनके दामाद के भाई ने बड़ी ही बेदर्दी से मारा मार मार के उनका हाथ तोड़ दिया और इनकी बे कुछ उड़ा लेती हूं मैं आपको नहीं पाल सकते तो छोड़ दो मगर इस बात पर घुसे में आके वो लोग घर में घुसके मारना चालू कर दिये बड़ी ही बेदर्दी से उनके पर जलूम किया गया हम चाह रहे हैं के इस हकूमत को चाहिए कि आईसे लोगों पे कड़ कोई जो जिनके ओपर जलूम किया गया हमारे दामाद दाज हमारे घर पे आके हमला करें उनको दो साल हो गए थे उनकी शादी होके हर वक्त एक लाग देओ दो लाग देओ बहुत परिशान कर रहे थे मैं तकरीबन मदद के लिए चारों तरफ गई मैं लेकिन कुछ भी नह महीने का अब उन्हों भोस सता रहे तो उनके घर से मैं सामान लाली भई आप नई कमाते ना जान दो मेरी बच्ची मेरे पास रहने दो कल सामान लेके आई आज मैं मगरिब की नमाज पढ़ी थी नमाज में खटका आया मेरा बच्चा दर्वाजा खोला खोलते चुनों उनक कि भाई मेरे पेट में लात मारते गए और उन्हों अमर खान मेरे चुले में से जाके चाखु निकाल के लेका कि अपते को खता मेरा बच्चा बहुत जादा बड़ा भी नहीं है 17 साल का धकल रहा मेरी बच्ची के गोद में 6 महने का बच्चा उन्हें धकल रही हर्गिस नह कुछ चोड़ रही ना कुछ आज तो मेरी जान लेने आ गए मैं बहुत परिशानी में है प्लीस आप लोग मेरी मदद करिये हमें कंप्लेंट दी चादरघाट में भी या चादरघाट पीएस के बाहरी ठहरे भी हूं मैं कि मैं अच्ओं दाल दी है मेरे हाथ में मैशूगर पेशन हूं महीं मैं माकान मेरा यहां पे मुस्लिम होस्पिटल के सामें गली में हैं अंदर घुस वस्मानपुरे में प्लीस आप लोग से मेरी रिक्वेस्ट है के आप लग मेरी मदद करिये ऐसा नहां के फिर ऐसी बच्चीयों को छोड़े और उनके माबाप को अंदर घुसके मारे ये कब तक गुंदा गुंदा गर्दी रहेंगी ये तमाशा होंगा बोलो पोलिस से अच्छी उमीद है मदद का मुतायलाबा है मेरा